कर्नाटक विधानसभा चुनाव के पहले Mani Shankar Aiyar का पाकिस्तानी प्रेम सामने आया है, लेकिन अय्यर के इस बयान से कांग्रेस पार्टी दहशत में है, जिसके चलते Mani Shankar Aiyar को तुरंत पार्टी से बाहर करने की मांग की जा रही है। कांग्रेस से निलंबित अय्यर ने कराची लिटरेचर फेस्टिवल में कहा कि मैं पाकिस्तान से उतना ही प्यार करता हूं जितना कि भारत से करता हूं। उन्होंने आगे कहा कि भारत को अपने पड़ोसियों के साथ उतना ही प्यार करना चाहिए जितना कि वो खुद से करता है। दोनों देशों के बीच विवादों का निपटारा सिर्फ बातचीत के जरिए ही किया जा सकता है। कराची लिटरेचर फेस्टिवल में अय्यर ने न केवल भारत की नीतियों की आलोचना की बल्कि पाकिस्तान की नीतियों पर खुशी जताई। Mani Shankar Aiyar के इस बयान से डरी कांग्रेस आगामी विधानसभा चुनाव में मुद्दा नहीं बनने देना चाहती। कांग्रेस को डर है कि भारतीय जनता पार्टी चुनाव में Mani Shankar Aiyar के बयान का फायदा उठा सकती है और इसलिए Mani Shankar Aiyar को पार्टी से बाहर करने की मांग जोर पकड़ने लगी है, क्योंकि गुजरात विधानसभा चुनाव के दौरान अय्यर ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर टिप्पणी की और उनके लिए नीच शब्द का प्रयोग किया था। इसके बाद गुजरात विधानसभा चुनाव में कांग्रेस बैकफुट पर आ गई। डैमेज कंट्रोल करते हुए कांग्रेस ने अय्यर को पार्टी से निलंबित कर दिया था, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस टिप्पणी को लेकर कांग्रेस पर जमकर सियासी हमले किए। इसका फायदा राज्य के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को मिला और पार्टी की राज्य की सत्ता में वापसी हुई। वहीं साल 2014 के लोकसभा चुनाव में भी Mani Shankar Aiyar ने प्रधानमंत्री पद के दावेदार नरेंद्र मोदी को चाय वाला कहा था। इसके बाद बीजेपी ने चुनाव प्रचार में इसको लेकर कांग्रेस पर जमकर हमले किए। कर्नाटक विधानसभा चुनाव के पहले Mani Shankar Aiyar का पाकिस्तानी प्रेम सामने आया है, लेकिन अय्यर के इस बयान से कांग्रेस पार्टी दहशत में है, जिसके चलते Mani Shankar Aiyar को तुरंत पार्टी से बाहर करने की मांग की जा रही है। कांग्रेस से निलंबित अय्यर ने कराची लिटरेचर फेस्टिवल में कहा कि मैं पाकिस्तान से उतना ही प्यार करता हूं जितना कि भारत से करता हूं। उन्होंने आगे कहा कि भारत को अपने पड़ोसियों के साथ उतना ही प्यार करना चाहिए जितना कि वो खुद से करता है। दोनों देशों के बीच विवादों का निपटारा सिर्फ बातचीत के जरिए ही किया जा सकता है। कराची लिटरेचर फेस्टिवल में अय्यर ने न केवल भारत की नीतियों की आलोचना की बल्कि पाकिस्तान की नीतियों पर खुशी जताई। Mani Shankar Aiyar के इस बयान से डरी कांग्रेस आगामी विधानसभा चुनाव में मुद्दा नहीं बनने देना चाहती। कांग्रेस को डर है कि भारतीय जनता पार्टी चुनाव में Mani Shankar Aiyar के बयान का फायदा उठा सकती है और इसलिए Mani Shankar Aiyar को पार्टी से बाहर करने की मांग जोर पकड़ने लगी है, क्योंकि गुजरात विधानसभा चुनाव के दौरान अय्यर ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर टिप्पणी की और उनके लिए नीच शब्द का प्रयोग किया था। इसके बाद गुजरात विधानसभा चुनाव में कांग्रेस बैकफुट पर आ गई। डैमेज कंट्रोल करते हुए कांग्रेस ने अय्यर को पार्टी से निलंबित कर दिया था, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस टिप्पणी को लेकर कांग्रेस पर जमकर सियासी हमले किए। इसका फायदा राज्य के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को मिला और पार्टी की राज्य की सत्ता में वापसी हुई। वहीं साल 2014 के लोकसभा चुनाव में भी Mani Shankar Aiyar ने प्रधानमंत्री पद के दावेदार नरेंद्र मोदी को चाय वाला कहा था। इसके बाद बीजेपी ने चुनाव प्रचार में इसको लेकर कांग्रेस पर जमकर हमले किए।